नमस्कार दोस्तों, लाइब्रेरी साइंस की ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप भली भांति पढ़ाई कर रहे होंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में भी आ रहा होगा। साथ ही दोस्तों, आज एक नए टॉपिक के साथ में पुनः आपके लिए लाइब्रेरी साइंस जो library grade third, UGC NET और एनवीएस, केवीएस जैसे एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं, उनके से जुड़े हुए एक टॉपिक को लेकर पुनः हाजिर हैं। दोस्तों, आज का अपना टॉपिक जो रहेगा वो रहेगा भारत में भारत में पुस्तकालय आंदोलन। भारत में भारत में पुस्तकालय आंदोलन, यानी आप ही समझो ये है library movement in India. Library movement in India यानी भारत में पुस्तकालय आंदोलन की क्या करेगा, ये बात करेगा। <coughs> आंदोलन में दोस्तों आप समझो तो आप ये मानो कि ये शुरुआती चरणों की बात करता है कि भारत में पुस्तकालय आंदोलन को सबसे पहले बढ़ावा कब दिया गया और साथ ही भारत में कौन सी ऐसे स्थान था, कौन सी ऐसी जगह थी जहां पर सबसे पहले पुस्तकालय आंदोलन की शुरुआत हुई। और बात करें दोस्तों तो भारत में उस स्थान की जिक्र करेगा जहां पर पुस्तकालय विज्ञान शिक्षा का महत्व है जो था उसको ध्यान में रखते हुए डॉक्टर एस आर रंगनाथन जैसे विद्वान ने वहां पर पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा को शुरू किया। तो सारे संदर्भ आज अपन क्या करेंगे, अपने इस यूट्यूब क्लासेज में शुरू करेंगे। देखो, सबसे पहले तो दोस्तों बात कर लेते हैं विश्व में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा। विश्व में विश्व में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा। अगर विश्व की बात करें दोस्तों तो आप यूं लो, सबसे पहले अगर विश्व में बात करें तो विश्व में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा या पुस्तकालय आंदोलन की जो शुरुआत है उसकी अगर बात करें सबसे पहले तो दोनों ही चीज लेंगे अपन। यहाँ पहले है विश्व में पुस्तकालय विज्ञान आंदोलन, और आंदोलन की बात करें तो यह आंदोलन सबसे पहले ब्रिटेन से शुरू हुआ था। सबसे पहले कहाँ से शुरू हुआ था तो आप याद रखेंगे ब्रिटेन में शुरू हुआ था। आपसे पूछ ले दोस्तों ब्रिटेन में इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो ब्रिटेन में आप याद रखिएगा सन 1850 में ही क्या हो गई थी, इसकी शुरुआत हो गई थी। यानी 1850 में ब्रिटेन में क्या हो गया था, पुस्तकालय आंदोलन की शुरुआत हो गई थी। इस समय ब्रिटेन में सन 1850 में ही सार्वजनिक पुस्तकालय अधिनियम, सार्वजनिक पुस्तकालय अधिनियम जो है वो क्या कर दिया गया था भाई, लागू कर दिया गया था। यानी ब्रिटेन में सन 1850 में ही सार्वजनिक पुस्तकालय अधिनियम क्या कर दिया गया था, लागू कर दिया गया था। और यहीं से क्या मानी जाती है भाई, विश्व में पुस्तकालय आंदोलन की शुरुआत मानी जाती है। दोस्तों बात करें अगर भारत में पुस्तकालय आंदोलन की शुरुआत, तो आप याद रखना है, आपको याद रखना है भारत में पुस्तकालय आंदोलन की जो शुरुआत है वो बड़ौदा, बड़ौदा और बड़ौदा में भी बात करें दोस्तों, बड़ौदा ये गुजरात वाले बड़ौदा की बात करें अपन, बड़ौदा में भी कब से, तो आप याद रखिएगा बड़ौदा में सन 1910, बड़ौदा में सन 1910, यानी पहले तो अपने को संदर्भ लेना था विश्व का, तो विश्व की अपन चर्चा कर चुके हैं, यहाँ अपन ले रहे हैं भारत। तो भारत में अब बड़ौदा, बड़ौदा ही पहले तो गुजरात, और गुजरात में सन 1910 में <clears throat> Baroda के शासक यानी यहाँ के शासक जिनका नाम था, जिनके अपन पूर्व के वीडियो में भी चर्चा किए हैं, जिनका नाम था सियाजी राव गायकवाड़ थर्ड, सियाजी सियाजी राव सियाजी राव गायकवाड़ थर्ड, सियाजी राव गायकवाड़ थर्ड के द्वारा यहाँ क्या किया गया था? सियाजी राव गायकवाड़ थर्ड के द्वारा यहाँ पर क्या किया गया? पुस्तकालय आंदोलन को बढ़ावा दिया गया और पुस्तकालय आंदोलन को बढ़ावा देते हुए भारत में क्या शुरू हो गया? पुस्तकालय आंदोलन शुरू हो गया। दोस्तों, मैंने आपको पूर्व के वीडियो में बताया इनका जन्म कब हुआ था, मृत्यु कब हुई थी और ये शासक कब बने थे। तो आप बिना देखे आप हमें क्या कर सकते हैं, हमारे कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता सकते हैं कि इनका जन्म कब हुआ था और कब ये शासक बने थे। आप ये समझो दोस्तों कि ये जो सियाजी राव गायकवाड़ थर्ड हैं, इनको ही भारतीय भारतीय पुस्तकालय विज्ञान आंदोलन का जनक, भारतीय पुस्तकालय विज्ञान आंदोलन का आंदोलन का जनक कहा जाता है। पुस्तकालय विज्ञान आंदोलन का जनक जो है वो किसे कहा जाता है? तो आपको याद रखना है दोस्तों, भारत में पुस्तकालय विज्ञान आंदोलन का जनक जो है वो सियाजीराव गायकवाड़ थर्ड को ही क्या है भाई कहा जाता है। दोस्तों, कुछ एक किताब में बहुत सारी त्रुटियाँ रहेंगी, बहुत सारी गलतियाँ रहेंगी। वहाँ पर इसका नाम कई जगह डॉक्टर एस आर रंगानाथन लिखा रहेगा। कई जगह क्या लिखा रहेगा? इस प्रश्न का उत्तर जो है वो एस आर रंगानाथन लिखा हुआ रहेगा। तो दो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, रंगानाथन की अगर बात करें तो आप यहाँ से एक और लाइन याद रखिएगा, वो आपको याद रखनी है, वो याद रखनी है भारतीय पुस्तकालय भारतीय पुस्तकालय विज्ञान, भारतीय पुस्तकालय विज्ञान शिक्षा, भारतीय पुस्तकालय विज्ञान शिक्षा का जनक, भारतीय पुस्तकालय विज्ञान शिक्षा का जनक। तब उत्तर क्या आ जाएगा भाई? डॉक्टर एस आर रंगानाथन आ जाएगा। दोस्तों, खूब सारी किताबें रहेंगी मार्केट में। किताबों में जो जो प्रसिद्ध राइटर हैं, उनकी किताबों में सबसे ज़्यादा त्रुटियाँ फ़िलहाल देखने को मिल रही हैं। तो आप भली बात अगर लाइब्रेरी साइंस को अच्छे से पढ़ रहे हैं तो आप आराम से देख लेंगे कि कौन सा सही है और कौन सा नहीं है। बात करेंगे दोस्तों दोबारा से पुस्तकालय आंदोलन की तो अपन ने बात की है कि भारत में पुस्तकालय आंदोलन का जनक तो कौन है? सियाजी राव गायकवाड़ थर्ड है। और अगर शिक्षा की बात करें तो उसके जनक कौन है भाई? डॉक्टर एस आर रंगानाथन, जिनके जीवन परिचय के बारे में जल्दी आपको एक नया वीडियो आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। उसको देखने के बाद आपको लगेगा कि सच में भारत में पुस्तकालय विज्ञान की शिक्षा की जो शुरुआत है वो किसके माध्यम से मानी जाती है, तो वो डॉक्टर एस आर रंगानाथन के माध्यम से ही मानी जाती है। बात करें दोस्तों आगे <clears throat> यहाँ पर सियाजी राव गायकवाड़ थर्ड की, कि उन्होंने पुस्तकालय आंदोलन को बढ़ावा देने के लिए क्या क्या किया। तो आपको याद रखना है सबसे पहले ये इनके बारे में कि ये सन 1910 में, सन 1910 में यूएसए यानी अमेरिका भ्रमण पर गए, यानी घूमने के लिए गए। कौन गए? तो आपको याद रखना है सियाजी राव गायकवाड़ थर्ड घूमने के लिए गए। दोस्तों ये वहाँ पर वहाँ पर क्या है देखो, वहाँ के विकसित पुस्तकालयों को देखकर, विकसित पुस्तकालयों को देखकर काफ़ी आश्चर्यचकित हुए। वहाँ पर ये क्या हुए? विकसित पुस्तकालयों को देखकर काफ़ी आश्चर्यचकित हुए। इन्होंने इसके संदर्भ में जानकारी करनी चाहिए और लोगों लोगों से बातचीत की और लोगों से पता किया इन्होंने कि यहाँ के विकसित पुस्तकालयों में मेलविन डेवी की महत्वपूर्ण भूमिका है। किसकी महत्वपूर्ण भूमिका है भाई? मेलविन डेवी की महत्वपूर्ण भूमिका है। अब देखो मेलविन डेवी की महत्वपूर्ण भूमिका है तो सियाजी राव गायकवाड़ थर्ड जो है वो इनसे मुलाकात करते हैं। किन से मुलाकात करते हैं? मेलविन डेवी से। और इनको बड़ौदा आमंत्रित करते हैं। इनको बड़ौदा आमंत्रित करते हैं। बड़ौदा यानी उस समय एक रियासत हुआ करता था और वहाँ पर इनको आमंत्रित करते हैं कि आप ऐसे पुस्तकालय जो है, ऐसे पुस्तकालय आप कहाँ स्थापित करें? ऐसे पुस्तकालय आप बड़ौदा में स्थापित करें। बड़ौदा यानी गुजरात, भारत में क्या करें? ऐसे पुस्तकालय स्थापित करें। अब मेलविन डेवी जो है वो स्वयं तो आता नहीं है, स्वयं तो अपने स्वयं तो मना कर देता है और अपने शिष्य शिष्य का नाम है डब्ल्यू ए बोर्डन, शिष्य का नाम है डब्ल्यू ए बोर्डन, यानी अपने शिष्य डब्ल्यू ए बोर्डन को क्या करते हैं ये हिंदुस्तान यानी बड़ौदा भेज देते हैं। और इनको क्या कहते हैं, इनको भारत में या बड़ौदा में क्या करते हैं, पुस्तकालय विज्ञान शिक्षा को पुस्तकालय आंदोलन को बढ़ावा देने का कार्य सौंप देते हैं। दोस्तों याद रखना है डब्ल्यू ए बोर्डन का नाम भी अपने पूर्व की कक्षा में आपको बताया है। इनका पूरा नाम विलियम अलेनसन बोर्डन था। पुस्तकालय विज्ञान शिक्षा में जिनको क्या दी जाती है, पायोनियर की संज्ञा भी इनको दी जाती है। ये डेवी के, मेलविन डेवी के क्या थे, शिष्य थे और भारत में आ जाते हैं। कब आ जाते हैं भाई? सन 1910 में आ जाते हैं। सन 1910 में कहाँ आ जाते हैं? भारत में आ जाते हैं। और भारत में आकर क्या करते हैं, देखो ये सन 1910 में बड़ौदा में एक संघ बना देते हैं। ये एक संघ बना देते हैं बीएलए। ये एक संघ बना देते हैं क्या भाई, बीएलए। बीएलए बोले तो Baroda library association. Baroda library association नाम से क्या करते हैं, ये एक संघ बना देते हैं। बड़ौदा लाइब्रेरी एसोसिएशन नाम से क्या बना देते हैं भाई, एक संघ बना देते हैं। और इस संघ के द्वारा देखो क्या किया जाता है, उसकी भी अपन चर्चा करेंगे। यह संघ जो है दोस्तों, यह भारत में यानी डब्ल्यू ए बोर्डन के द्वारा स्थापित किया जाता है और इस संघ के द्वारा ही भारत में पुस्तकालय कार्मिकों हेतु, पुस्तकालय कार्मिकों हेतु, पुस्तकालय कार्मिकों हेतु पहली बार भारत में क्या किया जाता है, प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। प्रशिक्षण कार्यक्रम का, प्रशिक्षण कार्यक्रम का क्या किया जाता है भाई, आयोजन किया जाता है। आप ये समझो दोस्तों, ये एक महत्वपूर्ण संघ था और इस संघ की अगर बात करें इसके अध्यक्ष और संरक्षक की, तो आपको ये भी याद रखना है कि इस संघ के संरक्षक, संरक्षक मतलब इसको पूर्णतः सहायता देने वाले या पैट्रोन अगर बात करें तो वो बनाए गए सियाजी राव गायकवाड़ थर्ड।
संरक्षक तो बनाए गए कौन? सयाजी राव गायकवाड़ थर्ड, यानी सयाजी राव गायकवाड़ थर्ड को तो क्या बना दिया? संरक्षक बना दिया गया। और स्वयं जो डब्ल्यू ए बोर्डन था वो इसके क्या बन गए? इस संघ के निर्देशक बन गए। यानी स्वयं डब्ल्यू ए बोर्डन जो थे वो इस संघ के क्या बन गए भाई? निर्देशक बन गए। और भारत में पुस्तकालय कार्मिकों हेतु इन्होंने क्या चलाया? प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाया। देखो, इस प्रशिक्षण कार्यक्रम के परिणाम स्वरूप ही भारत में प्रथम भारतीय पुस्तकालय विज्ञान पत्रिका, जिसके अगर नाम की बात करें तो नाम था लाइब्रेरी मिसलेनी। लाइब्रेरी मिसलेनी का क्या हो पाया भाई? लाइब्रेरी मिसलेनी का प्रकाशन हो पाया। दोस्तों, पूर्व के वीडियो में मैं आपको बता चुका हूं कि लाइब्रेरी मिसलेनी का प्रकाशन कहाँ से हो पाया, कहाँ से हुआ, कब हुआ। तो आपको एक बार पुनः याद रखना है, सन 1912 में बड़ौदा से इसका प्रकाशन हुआ और प्रकाशित करने में महत्वपूर्ण भूमिका जो है दोस्तों वो सयाजीराव गायकवाड़ थर्ड की रही थी। तो आप इसके बारे में भी और आपकी जानकारी जो है वो आप बता सकते हैं। आप हमें बता सकते हैं कि इसकी आवृत्ति कैसी है और शुरुआत में इसको जब प्रकाशित किया गया तो कौन सी भाषाओं में इसको प्रकाशित किया गया था वो बता सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ से एक, एक और बात कर लेंगे जो इम्पोर्टेंट है। जैसा कि डब्ल्यू ए बोर्डन ने एक संघ बनाया बीएलए, यानी बोर्डन संघ बनाता है बीएलए, वैसे ही मेलविन डेवी भी एक संघ बनाता है। मेलविन डेवी भी क्या बनाता है? एक संघ बनाता है। उसका नाम भी क्या है? उसका नाम भी बीएलए है। बात करें दोस्तों इस बीएलए का पूरा नाम है ब्रिटिश लाइब्रेरी एसोसिएशन। और ब्रिटिश लाइब्रेरी एसोसिएशन जो है वो कौन से सन में बनाया गया था ये आप हमें बता सकते हैं। डेवी के द्वारा कौन से संघ में और कहाँ बताया बनाया गया था ये आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से क्या कर सकते हैं, बना बता सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, भारत में पुस्तकालय आंदोलन और पुस्तकालय आंदोलन को बढ़ावा देने के लिए सयाजीराव गायकवाड़ थर्ड ने क्या किया, महत्वपूर्ण आंदोलन, महत्वपूर्ण कार्य किया। दोस्तों यहाँ पर एक आलोचनात्मक परिभाषा जो कि यूजीसी नेट जैसी एग्जाम में पूछी जाती है उसका भी मैं यहाँ पर जिक्र कर देता हूँ। दोस्तों भारत में पुस्तकालय आंदोलन के संदर्भ में डॉक्टर एस आर रंगानाथन, यानी पुस्तकालय आंदोलन के संदर्भ में डॉक्टर एस आर रंगानाथन का भी यहाँ पर एक जिक्र आएगा। यानी डॉक्टर एस आर रंगानाथन जो है, एस आर रंगानाथन जो है दोस्तों वो क्या करते हैं, एस आर रंगानाथन एक परिभाषा प्रस्तुत करते हैं। देखो कैसी परिभाषा है वो उनकी, तो वो आप इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है। डॉक्टर एस आर रंगानाथन कहते हैं कि मुद्रित सामग्री के संकलन, मुद्रित या अमुद्रित, मुद्रित या अमुद्रित सामग्री के संकलन हेतु, मुद्रित या अमुद्रित सामग्री के के संकलन हेतु, संकलन हेतु यहाँ वहां, संकलन हेतु संकलन हेतु यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ छोटे बड़े पुस्तकालय खोल देना, यहाँ वहाँ छोटे बड़े पुस्तकालय, छोटे बड़े पुस्तकालय पुस्तकालय खोल देना पुस्तकालय आंदोलन नहीं है। यहाँ वहाँ छोटे बड़े पुस्तकालय खोल देना पुस्तकालय आंदोलन नहीं है, बल्कि देखो क्या है, निशुल्क व सार्वजनिक कोष से, निशुल्क निशुल्क व सार्वजनिक, निशुल्क व सार्वजनिक कोष से कोष से स्थापित, निशुल्क व सार्वजनिक कोष से स्थापित पुस्तकालयों का एकीकृत जाल बुनकर, पुस्तकालयों का एकीकृत जाल बुनकर उनको प्रभावकारी रूप से चलाना, उनको उनको प्रभावकारी रूप से चलाना, उनको प्रभावकारी रूप से चलाना ही क्या कहलाता है भाई, पुस्तकालय आंदोलन कहलाता है। यानी भारत में पुस्तकालय आंदोलन के संदर्भ में डॉक्टर एस आर रंगानाथन के विचार थे दोस्तों ये कि मुद्रित अथवा अमुद्रित सामग्री के संकलन के लिए यहाँ वहाँ छोटे बड़े पुस्तकालय खोल देना पुस्तकालय आंदोलन नहीं है, बल्कि निःशुल्क व सार्वजनिक कोष से स्थापित पुस्तकालयों का एकीकृत जाल बुनकर उनको प्रभावकारी रूप से चलाना ही क्या कहलाता है, पुस्तकालय आंदोलन कहलाता है। ऐसे विचार कौन रखते हैं, ऐसे विचार डॉक्टर एस आर रंगानाथन जो है वो भारत में पुस्तकालय आंदोलन के संदर्भ में प्रस्तुत करते हैं। दोस्तों इस समय भारत में क्या था, पुस्तकालय आंदोलन चरम पर था। तो यूं समझो कि यहाँ पर भारत में कुछ एक पुस्तकालय संघों की स्थापना की गई। क्या किसकी स्थापना की गई, तो आप याद रखिएगा पुस्तकालय संघों की स्थापना की गई। इन पुस्तकालय संघों को तीन भागों में बांटा गया। इन पुस्तकालय संघों को तीन भागों में बांटा गया। दोस्तों बात करेंगे तीन कौन कौन से भाग बने, तो आपको याद रखना है। देखो पहले तो बना राज्य स्तरीय पुस्तकालय संघ, सबसे पहले तो बना राज्य स्तरीय, राज्य स्तरीय, राज्य स्तरीय पुस्तकालय संघ बने पहले तो। इसके बाद में दोस्तों बात करें तो फिर बन गए राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघ, फिर बन गए राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघ। यानी ये पुस्तकालय संघ जो बने ये पुस्तकालय आंदोलन को बढ़ावा देने के लिए क्या थे भाई, बने थे। और बात करें दोस्तों तो तीसरा बना वो बने अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय स्तरीय, अंतर्राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघ, अंतर्राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघ भी क्या हो गए थे, बन गए थे। तो दोस्तों कच्चा चिट्ठा अपना थोड़ा थोड़ा बड़ा होने लग गया है। यहाँ पर अपन जिक्र करेंगे कि राज्य स्तरीय पुस्तकालय संघ तो कौन से बने और राष्ट्रीय स्तरीय कौन से बने, साथ ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पुस्तकालय संघ कौन से बने, उनका स्वरूप भी अपन क्या करेंगे यहाँ शामिल करेंगे। तो सबसे पहले तो अपन ले रहे हैं दोस्तों यहाँ पर, सबसे पहले अपन ले रहे हैं राज्य स्तरीय पुस्तकालय संघ। राज्य स्तरीय पुस्तकालय संघों की अपन क्या करेंगे, पहले सबसे पहले बात करेंगे राज्य स्तरीय पुस्तकालय संघों में। देखो अपन शुरुआत करेंगे दोस्तों, यहाँ से तीन प्रारूप बनाएंगे। सबसे पहले तो बन जाएगा राज्य स्तरीय, राज्य स्तरीय पुस्तकालय संघ। सबसे पहले तो बन जाएगा राज्य स्तरीय पुस्तकालय संघ बन जाएगा। उसके बाद में दोस्तों बात करें तो उसके बाद बन जाएगा राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघ। राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्तरीय राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघ बन जाएगा। उसके बाद में बात करें दोस्तों तो उसके बाद में जो बनेगा वो बन जाएगा अंतर्राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघ। अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तरीय अंतर्राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघ। ये क्या बन जाएगा? तीन महत्वपूर्ण पर क्या बन जाएँगे? संघ यहाँ पर बन जाएँगे। अब देखो तीनों की यहाँ पर अपन चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले बात करें दोस्तों राज्य स्तरीय पुस्तकालय संघ, तो आप याद रखिएगा, देखो राज्य स्तरीय पुस्तकालय संघों की शुरुआत जो है दोस्तों भारत में भारत में सबसे पहले जिस राज्य से मानी जाती है वो है आंध्र प्रदेश। वो है आंध्र प्रदेश। वो है क्या भाई? आंध्र प्रदेश राज्य से मानी जाती है। यानी भारत में सबसे पहले पुस्तकालय संघ जो है, पुस्तकालय संघ का निर्माण जो है वो आंध्र प्रदेश में हुआ। आंध्र प्रदेश में कब हुआ तो आप याद रखेंगे आंध्र प्रदेश में सन 1914 यानी सन 1914 में सबसे पहले आंध्र प्रदेश में क्या बन गया? राज्य स्तरीय पुस्तकालय संघ बन गया। उसके बाद में दोस्तों बात करें तो उसके बाद में महाराष्ट्र, उसके बाद में बात करें तो महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद में दोस्तों बात करें तो आपको याद रखना है पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल और पश्चिम बंगाल के दोस्तों बाद में बात करें तो उसके बाद मद्रास में, उसके बाद में मद्रास में और मद्रास के बाद में दोस्तों बात करें तो मद्रास के बाद में पंजाब में, पंजाब के बाद में बात करें दोस्तों तो केरल में, केरल में, केरल के बाद में बात करें दोस्तों तो केरल के बाद में बिहार, केरल के बाद में बिहार, बिहार के बाद में असम, असम के बाद में दिल्ली। इनमें से जो एग्जाम में जो पूछा गया दोस्तों अब तक वो आपको याद रखना है नई दिल्ली वाला, यानी दिल्ली का जो राज्य स्तरीय पुस्तकालय संघ जो है ये बार बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसको आप क्या रखेंगे, ध्यान में रखेंगे। देखो बात करते हैं महाराष्ट्र बन गया था सन 1921 में, बात करेंगे पश्चिम बंगाल तो वो बन गया सन 1925 में। इसके बाद में मद्रास की बात करें दोस्तों तो वो बना सन 1928 में। विकास हालांकि इसका 1923 में ही हो गया था, लेकिन ये पूर्णतया क्रियान्वित 1928 यानी 1929 में हुआ। बात करें पंजाब की दोस्तों तो पंजाब भी 1929 में, केरल की बात करें तो 1930 में, बिहार की बात करें दोस्तों तो बिहार है 1936 में, असम की बात करें तो ये है 1938 में, और दिल्ली की बात करें दोस्तों तो ये है 1939 में। इसके बाद में दोस्तों कई पुस्तकालय, कई राज्यों में पुस्तकालय, राज्य स्तरीय पुस्तकालय संघ बने, जिनमें बना गुजरात, गुजरात बना सन 19 में। इसके बाद में दोस्तों बात करें तो यहाँ से अपन एक ले लेंगे राजस्थान को, और राजस्थान के अलावा एक राजस्थान के साथ में ही मैसूर यानी कर्नाटक जो है ये भी इसी समय बना था, तो उन दोनों का सन भी आप याद रखेंगे। ये दोनों बने थे 1962 में, यानी 1962 में दो हैं, दोनों में कौन है तो राजस्थान और मैसूर। और एक अंतिम बात करें दोस्तों तो बन गया था गोवा। गोवा की यहाँ चर्चा करें तो वह गोवा बना था 1963 में। ये राज्य स्तरीय क्या बन गए थे, पुस्तकालय संघ जो है वो भारत में क्या हो गए थे भाई, बन गए थे। ये सारे पुस्तकालय संघ जो है दोस्तों ये पुस्तकालय आंदोलन को बढ़ावा देने में क्या करते हैं, महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। बात करेंगे दोस्तों राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघों की, तो इस समय राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघों की अगर बात करें दोस्तों तो वो है एक तो I L A, एक तो I L A, I L A के बाद में दोस्तों बात करें तो गिला, गिला के बाद में अगर बात करें तो यहाँ से एक ले लेंगे अपन आइसलिक को, आइसलिक को, और आइसलिक के बाद में दोस्तों तो अपन ले लेंगे एटलिस को, एटलिस को, और एटलिस के अलावा अपन लें तो अपन यहाँ शामिल कर सकते हैं ट्रिपल आर एल एफ को। अपन शामिल कर सकते हैं किसको, ट्रिपल आर एल एफ को। इनकी भी थोड़ी थोड़ी चर्चा कर देते हैं दोस्तों, कब बने तो आपको याद रखना है। देखो ये तो बन गया था सन 1933 में, ये भी कब बना तो ये भी सन 1933 में। बात करें दोस्तों आइसलिक तो 1955 में, 1955 में, इसकी बात करें तो ये 1969 में, और आगे की बात करें दोस्तों ट्रिपल आर एल एफ की तो ये है 1972 में। दोस्तों यहाँ से अगर बात करें तो मैं ट्रिपल आर एल एफ को पूरा बताऊंगा। आने वाले दिनों में एटलिस और आइसलिक और साथ ही I L A, इन चारों के बड़े वीडियो आपको देखने को मिलेंगे, और चारों के चारों वीडियो जो है वो काफ़ी क्या रहेंगे, एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो उनका मैं जिक्र आपको आगे कक्षा में पूरी तरह से आपको क्या कर दूंगा, बता दूंगा। साथ ही दोस्तों बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघों की, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघों की अगर बात करें दोस्तों तो अंतर्राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघों में आप यहाँ से ध्यान रखेंगे। सबसे पहले शुरुआत करें तो अंतर्राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघों में एक तो है A L A, A L A के अलावा बात करें दोस्तों तो एल ए, एल ए के अलावा बात करें दोस्तों तो S L A, S L A, S L A के अलावा बात करें दोस्तों तो अपन यहाँ से ले लेंगे एस लिब को, एस लिब को, एस लिब के अलावा दोस्तों बात करें तो अपन ले लेंगे इफ्ला, इफ्ला, इफ्ला के अलावा बीच में एक रहेगा दोस्तों वो अपना फीड, फीड के अलावा बात करें तो दोस्तों यहाँ से अपन ले लेंगे कोमला को, और कोमला के अलावा अपन ले दोस्तों तो अपन यहाँ ले लेंगे यूनेस्को को। कोमला के अलावा ले तो अपन शामिल कर लेंगे किसको भाई, यूनेस्को को। यानी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्थापित जो भी पुस्तकालय संघ है उन सबको अपन यहाँ क्या कर लेंगे, शामिल कर लेंगे। दोस्तों ये तो है अमेरिकन लाइब्रेरी एसोसिएशन अठारह सौ छिहत्तर, ये है लाइब्रेरी एसोसिएशन 1877, ये है दोस्तों S L A special library association 1909 ये है एस लिब जो है, ये एसोसिएशन फॉर इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट 1924 दोस्तों कब बना, नाम कब परिवर्तित हुआ, ऐसा आगे कक्षाओं में आपको बताया जाएगा। साथ ही दोस्तों इफ्ला महत्वपूर्ण है। IFLA international federation of library association and institution 1927 इसके अलावा फीड की बात करें दोस्तों तो 1895 कोमला की बात करें दोस्तों तो कोमला है 1972 और बात करें दोस्तों यूनेस्को की तो यूनेस्को है 1946 ये सभी अंतर्राष्ट्रीय स्तरीय पुस्तकालय संघ जो है दोस्तों, इनकी भी क्या रही है, पुस्तकालय आंदोलन को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका रही है। इधर की बात करें दोस्तों तो ये सारा सारा जो स्वरूप है, ये क्या है भारत में मान लीजिए या विश्व में मान लीजिए, पुस्तकालय आंदोलन को बढ़ावा देने में क्या करता है, महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो एक बार आप पूरे को देख लीजिए दोस्तों, कहीं से कोई चीज रही हो तो उसको आप भली भांति देख लीजिए, आराम से आपको क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। एक छोटा सा टॉपिक है लेकिन हर बार एग्जाम में यहाँ से प्रश्न आ रहा है, तो इसको भी आप थोड़ा सा क्या रखेंगे, ध्यान में रखेंगे और भली भांति इसको तैयार करेंगे। घर पे बैठ के आप अपने आप को सुरक्षित कीजिए, साथ ही भारत को सुरक्षित कीजिए और एक नई वीडियो के साथ में दोबारा मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।